दोस्तों, क्या आप रेडमी सीरीज़ का फ़ोन यूज़ करते हैं? दोस्तों, क्या आप पैटर्न जो है, पैटर्न भूल चुके हैं? एंड दोस्तों, आप, क्या आपको पता है ये वाला erase all data factory reset करने से क्या होता है फ़ोन को? दोस्तों, क्या आपको पता है volume up and down की से एंड पावर की को यूज़ करके आप फ़ोन को बाहर से कंप्लीट hard reset कर सकते हैं? दोस्तों, क्या आपको ये सब में से कुछ भी नहीं पता है? तो दोस्तों, आप सभी के लिए ये वीडियो है। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस नए चैनल पर जिसका नाम है टेक्निकल विजय। सो दोस्तों, आज का जो टॉपिक है ये है hard reset मेथड। सो दोस्तों, आप सभी को मैंने सबसे पहले जो थंब लिंक में मैंने दे दिया है फ़ोन को कौन सा वाला hard reset करने से फ़ोन सबसे कंप्लीट हंड्रेड परसेंट जो है वो hard reset हो जाता है। एंड दोस्तों, आपने अभी तक अगर अपना फ़ोन का बैकअप कैसे लेते हैं वो नहीं देखा है तो आप बिल्कुल मत घबराइए। मैंने अपना इसी चैनल पर इससे पहले वाले वीडियो पे मैंने अपने बता के रखा है कि आप कैसे अपने जीमेल अकाउंट पे या फिर एमआई सीरीज़ का जो अकाउंट है, एमआई के फ़ोन के साथ जो एमआई अकाउंट है वहाँ पे आप बैकअप ले सकते हैं। एंड आपके पास अगर एक्सटर्नल पेन ड्राइव होगा तो आप कैसे आप उस पर भी बैकअप ले सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। एंड आप सभी को मैं बता दूं कि आप सभी को hard reset करने से पहले आप सभी को तीन चीज़ों का बहुत बहुत ध्यान रखना है। आपका फ़ोन अगर बाहर से पैटर्न लॉक है तो आप, आप डायरेक्टली ये पावर की को यूज़ करके hard reset कर सकते हैं, जिसमें आपका जितना सारा डाटा है फ़ोन का वो सब आपका चला जाएगा, उस पर आप कोई भी बैकअप नहीं ले पाएंगे दोस्तों, ठीक है। एंड दोस्तों, आपको मैं सेकंड मेथड जो है वो मैं आपको बता रहा हूँ। दोस्तों, अगर आपका फ़ोन का पैटर्न आपको पता है एंड then आपने अपना फ़ोन का जो भी बैकअप है वो आपने ले लिया है, then आप इसको फॉर्मेट करना चाहते हैं तो आपको यही वाला की से मैं आपको बैकअप करके दिखाऊंगा। लेकिन दोस्तों, आपको अंदर में सेटिंग में कुछ और भी जो जीमेल अकाउंट्स हैं उनको आपको रिमूव करना है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों ये बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। क्योंकि अगर आप अपने जीमेल अकाउंट को या फिर एमआई के सीरीज़ का जो एमआई अकाउंट है उसको आप अगर आप रिमूव नहीं करेंगे तो ये बाद में password मांगता है एंड बहुत ही कॉम्प्लिकेट हो जाता है। अगर आपको वो password नहीं पता होगा तो आपको ये पैच फाइल जो होता है, ये पैच फाइल से इसको फॉर्मेट किया जाता है जिसमें फ़ोन का ओरिजिनल सॉफ्टवेयर उड़ जाता है। सो दोस्तों, ऐसे गलती मत करिएगा। एंड uh, मैं आपको सलाह दूंगा कि आप सबसे पहले अकाउंट को हटा दीजिए, साइन आउट कर दीजिए, then आप उसको जो है hard reset कीजिए। सो दोस्तों, आप देख पा रहे हैं कि मैंने अपना सेटिंग में जाने के बाद एम आई अकाउंट पे आने के बाद यहाँ पे साइन आउट का ऑप्शन है। यहाँ पे डायरेक्टली आपका फ़ोन नेट से कनेक्ट होना चाहिए। मैंने अपना फ़ोन को वाईफाई के जरिए कनेक्ट करके रखा हुआ है। एंड आपको यहाँ पे सिंपली दिखेगा कि keep, remove and cancel. So दोस्तों, हम लोगों को रिमूव करना है basically and keep, and then आपको यहाँ पे password मांगेगा। एंड uh, मैं जल्दी से अपना password जो है वो दे देता हूँ। सॉरी गाइस, मैंने uh, इसका password मैं भूल चुका हूँ। तो मैं मुझे यहाँ पे सबसे पहले मिल जाता है फॉरगेट ऑप्शन, तो मैं डायरेक्टली फॉरगेट पे क्लिक करना चाहूँगा। अगर मैच नहीं हुआ तो ये लास्ट ट्राई।
I think it's working. Okay so दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने अपना जो लास्ट password था वो मैंने दे दिया एंड देने के बाद ये जो मेरा अकाउंट था ये बेसिकली कम्प्लीटली रिमूव हो चुका है एंड आप देख सकते हैं फाइंड इज ऑफ, जो मेरा एम आई अकाउंट है वो हट चुका है। अभी मुझे साइन इन करने के लिए फिर से बोल रहा है। सो दोस्तों मैं यहाँ पे साइन इन नहीं करूँगा क्योंकि मैंने इसको जानबूझ के हटाया है। देन दोस्तों तो कम्प्लीटली दोस्तों आपको डायरेक्टली जाना है अकाउंट एंड सिंक्रोनाइज पे। डायरेक्टली आपको अकाउंट एंड सिंक्रोनाइज पे जाने के बाद आपको यहाँ पे गूगल का ऑप्शन मिल जाएगा। गूगल पे आप क्लिक कीजिए। देन आपका यहाँ पे जो भी जीमेल आईडी है देन आपको उसको जीमेल आईडी पे क्लिक करने के बाद थ्री नीचे में थ्री डॉट्स मिलेंगे। मोड पे जाने को आपको डायरेक्टली रिमूव अकाउंट मिलेगा, वहाँ पे आप डायरेक्टली उसको रिमूव कर सकते हैं। देन दोस्तों आप देख सकते हैं मेरा जो जीमेल आईडी है वो एक के बाद एक रिमूव हो चुका है and that's as you can see ये मेरा लास्ट जीमेल आईडी है जो कि मैं रिमूव कर दिया। And are you sure? Yes I am sure. Okay, तो ये आपसे password मांगेगा। देन uh, ये हो गया आपका M L Gmail I D जो भी है वो रिमूव। एंड uh, आप चाहे तो आपका जो भी गूगल डीओ या फिर फेसबुक अकाउंट है ये सबको आप कम्प्लीटली रिमूव कर सकते हैं। तो रिमूव करने से बेसिकली आपका एक चीज़ क्लियर हो जाता है कि आपका फ़ोन में कोई भी मेल आईडी या फिर डॉक्यूमेंट मौजूद नहीं होगा। तो जिस कारण से जो भी हम लोग फॉर्मेट करेंगे उसमें तो बस। ओके दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने अपना अकाउंट और जो भी था वो सब मैंने हटा दिया। अभी मेरा फ़ोन कम्प्लीटली रेडी हो चुका है फॉर्मेट करने के लिए। सो दोस्तों सिंपली आपका फ़ोन का जो चार्ज है वो आप देख लीजिएगा कि वो कम से कम आपका फिफ्टी थर्टी परसेंट से ऊपर होना चाहिए। देन दोस्तों आपको सिंपली से पावर ऑफ करना है, पावर ऑफ कर दीजिए फ़ोन को। एंड पावर ऑफ करने के बाद 10 सेकेंड का वेट कीजिए, 10 सेकेंड मिनिमम 10 सेकेंड का वेट करने के बाद देन आप यहाँ पे देख सकते हैं आ, ये है volume plus button, minus button and ये है पावर बटन। सो दोस्तों आपको बेसिकली क्या करना है, वॉल्यूम प्लस प्लस बटन को प्रेस करके रखना है, होल्ड ऑन। देन आपका जो पावर बटन है इसको प्रेस करके रखना है। जब भी आपका इस डिस्प्ले में लोगो आ जाएगा पोको का, देन आपको पावर बटन रिलीज करना है, वॉल्यूम बटन को प्रेस करके ही रखना है। सो दोस्तों मैं अब स्टार्ट कर रहा हूँ, ये, ये प्रेस किया एंड अभी आपको पावर बटन प्रेस करना है। देखो okay, hold on, 1 2 3, ये आ गया लोगो, मैंने पावर बटन रिलीज किया एंड ये आ गया हम लोगों का मेन मेनू। सो दोस्तों आप कंप्लीटली यहाँ पे नीचे में देख सकते हैं वाइप डाटा। सो दोस्तों यहाँ पे आपको पावर बटन से आपको क्लिक करके इसमें ओके करना है। देन आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि वाइप ऑल डाटा। सो दोस्तों हम लोग को पावर बटन से ओके है तो पावर बटन प्रेस कर दीजिए। देन आपको confirm, yes confirm, so power button confirm. And यहाँ पे आपका कुछ मिली सेकेंड्स का टाइम लगेगा दोस्तों।
जिस कारण में आपका फ़ोन जो है वो कम्प्लीटली hard reset हो चुका है। एंड आप यहाँ पे देख सकते हैं कि data wipe successfully and main menu to power button. तो मेन मेनू के लिए जाने के लिए हम लोग को डायरेक्ट पावर बटन का यूज़ करना पड़ेगा। ये मैंने पावर बटन यूज़ कर दिया एंड अभी हम लोग डायरेक्टली रिबूट पे क्लिक करेंगे। ओके, रिबूट पे हम लोग का है ही फ़ोन एंड ये मैंने पावर बटन प्रेस कर दिया, रिबूट सिस्टम। ओके एंड दोस्तों ये मेरा फ़ोन अभी कम्प्लीटली बूट हो चुका है। इसका जो भी डाटा था वो मैंने फॉर्मेट कर दिया है। एंड आप देख सकते हैं दोस्तों कितना इजी था ये वाला hard reset करना। जस्ट आपको अकाउंट्स जो भी था वहाँ पे जीमेल अकाउंट्स या फिर एम आई अकाउंट्स उसको आपको रिमूव करना है। देन आपका ये वाला जो वाइप डाटा है इसको आपको क्लिक करके कुछ सेकंड के लिए होल्ड करना है। एंड दोस्तों ये आपका हर एक रेडमी सीरीज के जितने सारे डिवाइसेस हैं उन सभी फ़ोनों में यही मेथड यूज होता है। Volume button plus press and then power button press. जैसे ही आपका लोगो आ जाता है देन आप पावर बटन को रिलीज कर दीजिए, वॉल्यूम प्लस बटन को प्रेस करके रखिए। देन आपका वहाँ पे सेम पोको के सीरीज में मुझे ये वाला मेथड आया। और भी बहुत सारे सीरीज आएंगे जहाँ पे हम लोगों को यहाँ पे सात आठ ऑप्शन मिल जाएगा, जहाँ जिसमें लिखा होगा आ, बीच में ये data wipe all data. So आप डायरेक्टली वहाँ पे वॉल्यूम डाउन बटन से प्रेस करके नीचे में आके आप डायरेक्टली पावर बटन क्लिक करके फॉर्मेट कर सकते हैं। सो दोस्तों यहाँ पे हम लोगों का कुछ देर का समय लगेगा, तो हम लोग बेसिकली इसको वेट करते हैं और कुछ तो कर नहीं सकते हैं, तो देखते हैं। ओके, दोस्तों तो एज यू कैन सी हम लोगों का फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिकली बूट हो चुका है एंड मी यू आई इलेवन है, इसको डायरेक्टली प्रेस करके ओपन कर लेना है। एंड uh, जैसे हम लोगों का फ़ोन नया हम लोग खरीदने जाते हैं बिल्कुल ऐसा ही हम लोगों को यहाँ पे सेटअप देखने को मिल जाए। इंग्लिश इंडिया को सिलेक्ट किया हुआ है ऑलरेडी, तो हम लोग नीचे में डायरेक्टली नेक्स्ट एंड आपको यहाँ पे वाईफाई का जो भी है पासवर्ड्स वो आपको दे देना है। मैंने यहाँ पे अपना वाईफाई जो है वो कनेक्ट कर दिया एंड यहाँ पे मैं अभी नेक्स्ट कर दूंगा। आपको यहाँ पे I agree प्रेस करने के बाद देन आपको नेक्स्ट करना है। एंड आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो परफेक्ट सिम कार्ड है वॉइस के लिए वो मैंने अभी तक सिलेक्ट नहीं किया। यहाँ पे जो डाटा है वो बी एस एन एल लिखा हुआ है, नो प्रॉब्लम। डायरेक्टली मैं इसको रीसेट करूँगा एंड आपके यहाँ पे जो भी अपडेट होगा वो मैनुअली अभी राउंड फिगर में। तो दोस्तों मी यू आई ट्वेल्व का अपडेट आने वाला है, इसीलिए मैंने पहले पहले इसको फॉर्मेट कर दिया, जिस कारण से मुझे मी यू आई ट्वेल्व का अपडेट इसके ऊपर में मैं जब पैच फाइल बैठाऊंगा वो कम्प्लीटली अच्छे से बैठ जाए, इसलिए मैं इसको थोड़ा सा फॉर्मेट कर लिया। एंड दोस्तों आपको हर छः महीने में फ़ोन को फॉर्मेट करना चाहिए, इससे आपका फ़ोन का जो भी आपने छः महीने में फ़ोन में जितने सारे काम किए थे वो सभी आपका फ़ोन में आ, कहीं ना कहीं दोस्तों कैच फाइल जो होता है, कैच एंड कुकीज़, आप जो इंटरनेट यूज़ करते हैं वो कुकीज़ में कन्वर्ट हो जाता है। सो, दोस्तों ये कैच और कुकीज़ जमा हो जाते हैं, तो इसको क्लियर करने का यही एक सिंपल मेथड है, वरना ये कैच और कुकीज़ को आप फाइल के अंदर से ढूंढ ढूंढ के नहीं निकाल पाते हैं, जिस कारण से आपका फ़ोन में बहुत सारे स्टोरेज है जो फुल दिखाता है। एंड uh, इसी के साथ दोस्तों हम लोगों का जो भी डाटा है उसको आप कॉपी करना चाहते हैं तो आपको यहीं पे आपको बता दिया जा रहा है कि कॉपी करना चाहते हैं तो डायरेक्टली नेक्स्ट कीजिए। अगर आप नहीं कॉपी करना चाहते हैं, नए से अपना फ़ोन को स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप डोंट कॉपी कीजिए। तो मैं इसको नए से स्टार्ट करूंगा, इसलिए मैं डोंट कॉपी कर दिया। यहाँ पे अभी मुझे जीमेल अकाउंट मांग रहा है, मैं बाद में इसको सेटअप कर दूंगा, इसलिए मैं इसको अभी करूंगा स्किप। देन दोस्तों आपको यहाँ पे लोकेशन एक्सेट्रा मांगेगा, नो इशू, डायरेक्टली आप एक्सेप्ट कर दीजिए। आपका यहाँ पे एडिंग एम आई अकाउंट मांगेगा। ओके दोस्तों, मैंने अपना जो एम आई अकाउंट इससे पहले मैंने लॉगिन किया था वही वाला अकाउंट मैंने यहाँ पे लॉगिन कर दिया। एंड दोस्तों आपको यहाँ पे अलाउ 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 जो भी messages and camera etcetera location के लिए मांगेगा वो सबको आपको अलाउ कर देना है। देन दोस्तों आपका यहाँ पे आ गया फाइंड डिवाइस। दोस्तों आपका फ़ोन अगर कभी गुम हो जाए तो उसका लोकेशन भेजने के लिए ये फाइंड डिवाइस ऑन होना चाहिए। तो दोस्तों आपको सिंपली से यहाँ पे अलाउ कर देना है। And now you go set up as new device. बिल्कुल मैं setup as a new device ही करूँगा क्योंकि दोस्तों मुझे नया डिवाइस ही चाहिए। तो next, now you can set your fingerprint. Pattern की जगह में मैं पिन यूज़ करता हूँ, सो मैं इसको पिन करूँगा। एंड uh, आप password भी यूज़ कर सकते हैं। Okay, now you add your fingerprint and मैं यहाँ पे अपना फिंगरप्रिंट जो है वो कम्प्लीटली अच्छे तरीके से मैं दे देता हूँ, एंड ताकि मुझे कभी बाद में प्रॉब्लम इश्यूज ना हो। एंड यहाँ पे आप नेक्स्ट कर दीजिए। एंड uh, बस आप चाहे तो बाद में सेटिंग में जा कर के आप यहाँ पे और भी दो तीन फिंगरप्रिंट ऐड कर सकते हैं। एंड दोस्तों आपको यहाँ पे लॉन्चर्स मिल जाते हैं, आप कौन सा वाला लॉन्चर यूज़ करना चाहते हैं सिंपली से आप यहाँ पे लॉन्चर को यूज़ करके फ़ोन में डाल सकते हैं। इसको स्किप कर दूंगा। एंड यस दोस्तों आपका जो मी यू आई इलेवन का सेटअप था वो कंप्लीट हो चुका है। Now you are ready to rock. So दोस्तों आप देख सकते हैं मेरा फ़ोन जो है वो स्टार्ट हो रहा है।
फ़ोन है वो अभी कितना अच्छे से एंड फास्ट काम कर रहा है। ओके दोस्तों, तो ये था एम आई यू आई का complete formatting, hundred percent complete formatting and आप देख सकते हैं ये फ़ोन अभी कितना अच्छा लग रहा है। सो दोस्तों, इसी के साथ वीडियो को ख़त्म करते हैं एंड मिलते हैं अगले वीडियो पर। तब तक के लिए बाय।